Lugosi को जब यूनिवर्सल पिक्चर्स ने Dracula 1931 में अभिनय करने के लिए चुना था, तब वह बमुश्किल अंग्रेजी बोल पाते थे। लोन चानी को यह भूमिका निभाने के लिए निर्धारित किया गया था, जो मूक classics The Hunchback of Notre Dame and The Phantom of the Opera में उनकी सफलता के बाद एक बुद्धिमान कास्टिंग निर्णय था। लेकिन जब Dracula का निर्माण शुरू हो रहा था, तब उनकी मृत्यु हो गई और वह रहस्यमय हंगेरियन एक्टर, जिसने 1927 में Dracula के ब्रॉडवे प्रोडक्शन में अभिनय किया था, को कास्ट कर लिया गया। क्योंकि फिल्म बनने के समय तक हंगेरियन प्रवासी लुगोसी एक दशक से संयुक्त राज्य अमेरिका में रह रहे थे और काम कर रहे थे, और फिर भी उनके लाइन रीडिंग के बारे में कुछ ऐसा है जो एक ऐसे व्यक्ति का सुझाव देता है जो अंग्रेजी में बगल में आता है, शायद क्योंकि अपने अकेले ट्रांसिल्वेनियन महल में Dracula के पास इसका अध्ययन करने के लिए बहुत कम अवसर थे। Dracula की कहानी हर फिल्म देखने वाले के लिए परिचित है। रेनफील्ड, एक अंग्रेजी रियल एस्टेट एजेंट, गिनती के लिए लंदन की संपत्ति बेचने के लिए ट्रांसिल्वेनिया का दौरा करता है। वह वास्तव में वह बिक्री करना चाहता है। जब Dracula के नाम का उल्लेख किया जाता है तो वह ग्रामीणों के डर से कोई चेतावनी नहीं लेता है। वह बिना ड्राइवर वाले कोच में एक भयानक यात्रा से बच जाता है और फिर वह अपने विनाश में डूब जाता है। कैसल Dracula के डरावने अंदरूनी हिस्सों के स्थापित शॉट्स जर्मन अभिव्यक्तिवाद की परंपरा के कारण हैं। वह भयावह विनम्रता है जिसके साथ Dracula अपने मेहमान का स्वागत करता है और उसे भोजन और शराब प्रदान करता है। फिर रेनफील्ड का दबदबा, ताबूतों के घातक माल के साथ जहाज पर इंग्लैंड की वापसी, एक और अनुक्रम जो नोसफेरातु के लिए बहुत कुछ है। भूतिया जहाज जो बंदरगाह में बहता है, रेनफील्ड को छोड़कर, जो पूरी तरह से पागल हो रहा है। जहाज पर सभी लोग स्पष्ट रूप से मर चुके हैं। जैक the ripper की किंवदंती के दृश्यों में लंदन में पिशाच रात में मिले अजनबियों के खून पर दावत करते हैं। फिर वह डॉ सीवार्ड के ओपेरा के बॉक्स में खुद को स्थापित करके उच्च समाज में अपना परिचय देता है। डॉक्टर कारफैक्स एबे का मालिक है, जो सैनिटेरियम के बगल में है, जहां दुर्भाग्यपूर्ण रेनफील्ड को कैद किया गया है। उसे अपने खून के लिए मकड़ियों को हंसते हुए और खाते हुए देखा जा सकता है। वह सेवार्ड की बेटी मीना, उसके मंगेतर जॉन हार्कर और उसकी दोस्त लूसी से मिलता है। अंततः वे पिशाच शिकारी डॉ Van Helsing, Edward von Sloane से जुड़ जाते हैं, जो पिशाचवाद को नाटक की आवश्यकता से अधिक विस्तार से समझाते हैं। कारफैक्स एबे के दृश्य ट्रांसिल्वेनिया और जहाज पर सेट दृश्यों के अभिव्यक्तिवादी आतंक के बाद एक एंटी क्लाइमेक्स हैं।
वे उसी ब्रॉडवे नाटक पर आधारित हैं जिसमें लुगोसी ने पहली बार Dracula की भूमिका निभाई थी और पिशाचवाद की अंतर्निहित अपील की तुलना में ड्राइंग रूम ड्रामा की परंपरा पर अधिक निर्भर है। फिर भी यहाँ ब्राउनिंग परेशान करने वाले स्पर्श जोड़ने में सक्षम है, जिस तरह से वह चमगादड़ों के दौरे और कोहरे के बहाव में Dracula की उपस्थिति का सुझाव देता है। निश्चित रूप से यह लुगोसी का प्रदर्शन और कार्ल फ्रायंड की सिनेमैटोग्राफी है, जो टॉड ब्राउनिंग की फिल्म को इतनी प्रभावशाली हॉलीवुड फिल्म बनाती है। सभी वैम्पायर फिल्मों में सबसे महान है एफ एम मर्नो का मूक नोस्फेरातु इस ग्रेट movies श्रृंखला में एक और शीर्षक था, लेकिन मर्नो का काम लगभग एक मृत अंत था, पूर्ण और आत्मनिर्भर, एक उत्कृष्ट कृति जो अकेली खड़ी थी। जब वर्नर हर्जोग ने नोस्फेरातु का अपना संस्करण बनाया था, तब क्लाउस किन्स्की वह मूल से इतने विस्मय में थे कि उन्होंने कुछ उन्हीं स्थानों पर शूटिंग की। ब्राउनिंग के Dracula का लुक मर्नो के उदास गॉथिक दृश्यों से प्रेरित था, जो जर्मन कैमरामैन फ्रायंड को अच्छी तरह से पता था, जिन्होंने उनके साथ काम किया था। यह फ्रायंड ही था जिसने कैसल Dracula के आगमन, महल के वर्जित आंतरिक स्थानों के प्रवेश द्वार और एक ताबूत से हाथ छीनने और एक तहखाने में सूंघते चूहों जैसे नोस्फेरातु प्रेरित शॉट्स के चौंकाने वाले प्रभाव को बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। फिल्म में जो नया था वह था ध्वनि। यह ब्रैम स्टोकर के उपन्यास पर आधारित पहली बोलती हुई तस्वीर थी और जब आप उसे सुन सकते थे तो काउंट Dracula अधिक डरावना था, एक अमानवीय राक्षस नहीं बल्कि एक इंसान जिसके दर्द भरे वाक्यों ने ड्राइंग रूम समाज की परंपराओं का मजाक उड़ाया था। और यहाँ लुगोसी का उच्चारण और अंग्रेजी में उसकी कठोरता फायदे थे। लुगोसी हर तरह से एक अजीब, जानबूझकर नाटकीय व्यक्ति था जिसने शैलीबद्ध व्यवहार से अपनी ओर ध्यान आकर्षित किया। उन्होंने अपनी विदेशीता को एक संपत्ति बना लिया और हॉलीवुड और न्यूयॉर्क में लाभ के लिए अपने भयावह आत्ममजाक वाले लहजे का इस्तेमाल किया। Dracula की सफलता के बाद वह अक्सर सार्वजनिक रूप से औपचारिक पोशाक में एक बहती हुई टोपी के साथ दिखाई देते थे, जैसे कि अभी भी भूमिका निभा रहे हों। बाद के जीवन में नशीली दवाओं के आदी होने के कारण वह आत्म पैरोडी में कम हो गए थे और उनकी आखिरी झलक वर्षों को एडवुड में पाया जा सकता है, जो उनकी आखिरी तस्वीर के दौरान सेट किया गया था। पिशाच Dracula तीस से अधिक फिल्मों का विषय रहा है। किंवदंती के भीतर कुछ गहरा cinema के अनुकूल है। शायद यह कामुकता का आतंक से जुड़ना है। पिशाच का हमला विशेष रूप से यौन नहीं है, लेकिन अपने पीड़ितों का खून पीने में वह सबसे अंतरंग आलिंगन में लगा हुआ है और इसमें कोई संदेह नहीं है कि आपके कौमार्य और आपकी आत्मा को खोने और मरे हुए लोगों में से एक बनने पर आधारित है। पिशाचवाद सुरुचिपूर्ण, धीमी गति वाले बलात्कार की तरह है, जो एक ऐसे प्राणी द्वारा विनम्रतापूर्वक किया जाता है जो आपको आत्मसमर्पण करने के लिए आकर्षित करता है।
Dracula मिथक को बाहर बार अलग अलग तरीकों से फिल्माया गया है। हाल ही में फ्रांसिस फोर्ड कोपोला द्वारा उनकी ब्रैम स्टोकर Dracula की इसकी सामग्री ओपेरा लिब्रेटो या शेक्सपियर के एक नाटक की तरह बन गई है। हम जानते हैं कहानी और सभी बीट्स और ज़्यादातर शैली और निर्माण से संबंधित हैं। बाद की सभी गंभीर फिल्म ड्रैकुलस लुगोसी के प्रदर्शन से ली गई हैं, न कि मैक्स श्रेक के पहले के काम से, जिसका नोसफेरातू अधिक अमानवीय और दूर का एक कंकाल था। आवरण। लुगोसी ने अपनी गहरी आंखों और अपने चमकदार काले बालों के साथ सभी फिल्म प्रदर्शनों में से एक को सबसे प्रभावशाली बनाया, एक विशिष्ट छाप छोड़ी जिसने आने वाले वर्षों में फिल्म ड्रैकुलस को प्रभावित किया, विशेष रूप से Hammer Films star Christopher Lee, जिन्होंने यह किरदार कम से कम सात बार निभाया।